कि आपका स्वागत है आप सब कैसे उम्मित करों सब बढ़िया हुँए दोस्तों आज हम आज से हम एक नया टॉपिक लेके साथ आपके साथ शेयर करेंगे हो सकता है आज दिन हो सकता है पनरा दिन में हर एक वीडियो आपको नौलेज़ बला वीडियो रहेगा ठीक है आज हम एक इंख करेंगे हैं किनके साय्मित को दिखतता क्या पता नहीं है इसके मालूम ने लिए गाड़ी में लगा दिया तौ ठीक है पैसा मंग लेंगे यह सबका यही सिस्टम है आज हम उस सिस्टम को हटाएंगे और जितना हो सकता उतना हम बेसिक नॉलेज देने की कोशिश करेंगे बिना टेंगे स्टार्ट करता हूं बताते जाएंगे तो बहुत लंबा वीडियो बनता जाएगा तो आज हम लिए यूज में लिए कििम्निकेशंट हम बहुत सार पने बाई बोलते हैं तो चोड़ा सा वीडियो बनाएंगे आपके साथ हम सबसे वहां जो आपना मैनिक्टर रहता है कोई पर लाफिक आपनी एक बीधिर से अदर रहता है सकता है आपकी गाड़ी में आपके गाड़ी में मैं में लेता हूं ये मान के चलो आपका इस प्रकार का डेल्स आडप्र होता है कि यह इस प्रकार का आपका डिल्स एड़ाप्टर होता है इसके अंदर उपर आठ निचे आठ यह तो ला पिन आएंगे शिक्स्टेंग पिन 16 पिन्स आएंगे ठीक है इसके अंदर पहला एक दो तीन चार पाट छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा टेरा 24 बन्रा 16 डिल्स एड़ाप्टर के अंदर आपको 16 पिन देखने को मिलेंगे तो जो में जो पौइंट्स रहते हैं उसकी बात में आपको करता हूं जो चार नंबर जो हता है चार और पांच नंबर जो हता है वह रहता है ग्राउंड 12 प्लेस 12 मैंस 12 मैंस चार नमबर और पॉइंट नमबर जो रहता है बारा महिनस रहता है और सौला नमबर जो रहता है जो आपका सौला नमबर जो रहता है वो रहता है बारा प्लेस बारा प्लेस ठीक है हो सकता है किसी गाड़ी में फ्यूस के त्रू आया हो फ्यूज का त्रू हआया हो ठीक है हो सकता है किसी गाड़ी में बसी बसी प्लशेंग know पिन में 12 वुल्ट प्लस और चार लॉए पांच नम्बर के पिन में रता है नगेटिव एनिग ग्राउंड ठीक है अब यह मान के चलो आपका इस जगह से इस जगह से वह कटी है ठीक है मान के चलो इस जगह से आपकी वह ब्रेक हो गई इस जगा से आपकी वेर ब्रेक हो गए तो इस कंडिशन में आपको क्या देखने को मिलेगा जब आप स्कैनर लगाएंगे तो आपका स्कैनर आन नहीं होएगा जब तक आपका स्कैनर आन नहीं होएगा जब तक आप कोई भी इसके अंदर स्कैनिंग या प्रोग्रामिंग कु तो आपका scanner नहीं होएगा एरर देखने को मिलेगे बाद में बोलेंगे जमीर भए हमारा स्क्राइब काम नहीं कर रहा है ऐसा नहीं होता है जो वेरिंग को अच्छी तरह से जो जानते हैं उनको उसके बारे में कि अधर भी नेगेटिव इधर भी नेगेटिव है ठीक है अभी मान के चलो आपका यह कहीं से कटी है ठीक है चार नमबर आपका कहीं से कटा है पांच नमर में आपका ग्रोंड आ रहा है इस कंडिशन पे आपको क्या होएगा कि इसकेंडर कनेट होएगा और अपका पोड़ भी निकालेगा ठीक है और गाड़ी में प्रोब्लम क्या रहेगी जब आप इसकेंडर लगाएंगे उस टेम पे अभी मान के चलो कोई गाड़ी के अंदर आर्पियम काम नहीं करना है अर्पियम की उठ नहीं है जब आप इस लगाएंगे जब लगाएंगे उस टेम पर आप काम करना लगेगा कभी कभी ऐसा है आप समझ लेना चाहिए कहीं पर कटी है इस वजह से जैसे आप सक्षाइन लगा रहा है वह फंचन दुबारा काम करना शुरू हो गया तो इसका मतलब आप समझ जाओ कहीं से अर्थिम कटी है ठीक है यह कंडिशन और दोनों कट हो गए मान के चलो दोनों कहीं से कट हो गए तब जैसे आपका पाजिटिव कहीं से कटा हुआ है उस टेम पर आपका स्कैनर नहीं हो रहा है वाइस से ही स्कैनर भी नहीं होगा ठीक है यह हो गया और यह व्याव बेसिक और इसके बाद आपको यह देखने को मिलेगा और आपको यह देखने को यह हो गया आपका इसकैनर को आन करने के लिए और छे नंबर और चौदा नंबर यह रहता है चएन ही और कशना नंबर इसके अंदर अभी मानलो मर्टिमेटाइब दि उसके बड़ेंगे में आप कैसे मालूम करें यह कहीं से अंदर इसके आप कि इतना आना चाहिए इसके अंदर आना चाहिए टू पैंट फैंट से लेके प्रीप अना चाहिए ठीक है त्रीपाइट फैंट भी आएगा कि इतना चाहिए टीक फैंट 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 जीरो त्रीपाइट फैंट तक आपको व्रीट असकता है ठीक है और क्या लोग के अंदर आपका 1.5 2.5 voltage देखने को मिलेंगे 1.5 से 2.5 तक आपको voltage देखने को मिलेंगे ठीक है ये दोनों हो सकता है देखो इधर भी 2.5 आ रहा है इधर भी 2.5 आ रहा है तो is equal to 2 में आपको 5 चोल्ड आना चाहिए ठीक है और can low में करते हैं दोनों में आप तेस्टिंग करते हैं तो 5 वल्ड आना चाहिए और ये क्वाइर में आप टेस्टिंग करते हैं तो 2.5 और can low में टेस्टिंग इसाफ इसे 2.5 तक आना चाहिए और इधर मान के चलो आपका can high में 3.5 Vない वेल्ट आ है तो आपका जो फिस्टम में घलत है कहीना कहीं वेरिंग की दिक्कत है और कहीना कहीं आपका 3.5 रहा है तो आपको 3.5 आ रहा है और कहीं से वेरिंग शौर्ट है शॉट्ट तू ग्राउंड या शॉट्ट तो हई क्यान लोग करी के साथ आपस में लग गई है ऐसा इसका सिस्टम होता है जितना आपका उपर जा रहा है उतना आपका नीचे और आ दोनों को मिला के तो आपका छोटेस्ट है एक उसके सब्सक्राइब तो क्यार अपको दिख्कत नहीं होगा और एक सिस्टम होता है वो होता है मैं टेमेटर के त्रू ओम स्कूर टेस्टिंग दाना अभी देखो आपका कैन हमें तीन व्लट आ ठीके मान के चलो तो इधर आपको 2.0 यह दोनों को मिलाने से पान्सडार चाहिए तीन चार तू पंट पर ठीजन पर तींचर तू पहले हैं करें तू पलंस हुल टेसर पहले है ठीजल करें तू पहले हले हैं दो यह रोख फाइन स्थाएं जाराइड यह दाउपकर रारित वा घर बाहना चाहिए वन पाइंट देखो शुझा अभाँ में तो क्या लो में आपको आना चाहिए 2.5 ठीक है और मान लोग आपका क्या आई में आपका 3.3 पर आई तो आपका आना चाहिए 2.0 ठीक है बेख मान के चलो 3.5 आई में आ रहा है तो इज़र आना चाहिए आपका 1.5 वोल्ट ठीक है उम्मिद करता हूं यह टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा और हलाएंगे स्ट्रेशन के बारी में शुरूप किया था तो इंद इसनी ही इतना हो गया तो में हम लिए लगी हम लोग और कैन लोग से कर सकते हैं क्या हमारी नेटवर्किंग का जो सिस्टम में वह सही है या घलत है तो वह नेक्ट वीडियो में कवर करने कोजिश करूँगा आप इसमें आना चाहिए सिस्टी क्लो सिस्टी ओम ठीक है सिस्टी और वन टुइंटी ओम साना चाहिए उसके बदली आपका सिस्टी ओम आ रहा है मानगे चलो आपका प्रॉपर है तो आपका सिस्टम खराब है वह नेक्स वीडियो में मैं बात करूंगा ओम्स के बारे में ठीक है तो यह हमने आज आपको बचाने की कोशिश किये तो आपको यह व दियाल सी का अडाक्टर के बारे में बात कियें कौन से कफलर में कितना जाना चाहिए और इसके अंदर दूसरे भी पिन आते हैं तो हर मैंनिक फेचर के उपर डिपेंड है इसमें कौन सा करेंट यूज किया गया है और के लिंग आता है इसके अंदर बहुत सब्सक्राइब आते हैं तो बेसिक नौलेज्ग से हम आपके साथ आ रहे हैं तो अगले नेक्स वीडियो जैसे जैसे हमारा वीडियो बंते जाएंगे उसके अंदर हम बताने की कोजिश करेंगे तो इस वीडियो को यहीं पर मैं करता हूं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और यो भी आपको इसके अंदर समझ में आया है नहीं आया है पुरा कमेंट सरके बताएं